सर्दी का मोसम अपने चरम सीमा पर पहुँच गया है सर्दियों का मोसम आते ही रहन सहन पहनावे और खानपान की चीजों में बदलाव आ जाता है बात करें खाने की तो सर्दी के मोसम में गुड हमारे शरीर के लिए किसी रामबान और शिधी से कम नहीं है कई लोग तो गुड को बिना रोटी के ही खा लेते हैं गुड में कई परकार के पौश्टिक तत्व पाये जाते हैं जो हमारे शरीर के लिए काफी फायदे मंद होते हैं सर्दियों में ये हमारे शरीर के लिए पावर बूस्टर का काम करता है सर्दियों में इसकी तासीर हमारे शरीर को अंदर से गर्मी प्रदान करती है गुड़ खाने के कई शारेरिक फाइदे होते हैं आज के समय में अधिकतर लोग जोड़ों के दर्द से काफी परेशान रहते हैं ऐसे में गुड़ आपके लिए किसी ओशधी से कम नहीं है अगर आप अध्रक के टुकड़े के साथ गुड़ का सेवन करेंगे तो इससे आपकी कमजोर हड्या मजबूत होंगी और आपको जोड़ों के दर्द में आराम मिलेगा सर्दियों में कई लोग त्वचा संबंधी रोगों से भी परेशान रहते हैं अगर आप प्रती दिन अपने भोजन में गुड़ को शामिल करते हैं तो त्वचा से पीडित व्यक्ती के लिए ये काफी लाबधायक होगा बाहर का खाना भी लोगों को खूब भाता है लेकिन उसके बाद वो गैस कब्च की परेशानी से पीडित नजर आते हैं अगर आप गुड़ के साथ काला नमक मिला कर खाएंगे तो आपको गैस से जल्द आराम मिलेगा साथ ही प्रती दिन गुड़ खाने से आपकी पाचन क्रिया भी अच्छी रहेगी और आपको भूक भी खुलकर लगेगी इतना ही नहीं अगर कोई व्यक्ती खून की कमी से परेशान है तो उसके शरीर के लिए गुड़ किसी अमरत से कम नहीं है रोजारा गुड़ के सेवन से हीमोगलोविन बढ़ता है एनिमिया से पीडित व्यक्ती के लिए तो ये रामबान ओशधी है साथ ही गर्भवती महिलाओं के लिए भी ये फायदे मंद होता है